वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लगाता राजस्तान में कोरोना का ग्राफ बढ़ता जा रहा है राजस्तान में 32 नए और कोरोना पोजिटिव मामले सामने आया है बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं जैपूर से 20, जोदपूर से 7, भरतपूर से 1 और 2 सा में 3 कोरोना पोजिटिव सामने आया है वहीं जालावाड में भी एक कोरोना पोजिटिव सामने आया है कोरोना पोजिटिवों की संख्या बढ़कर प्रदेश में 847 हो चुकी है प्रदेश में अब तक आज 43 कोरोना पोजिटिव सामने आ चुके हैं लगातार कोरोना का ग्राफ बढ़ रहा है जैपूर में 20, भरतपूर में 11, जोदपूर में 7, दोसा में 3, भरतपूर और जारवाड में एक एक कोरोना पोजिटिव सामने आये हैं गाजस्थान में 32 नए कोरोना पोजिटिव सामने आये हैं इस ख़बर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे समाधता लोकेश ओला फोल लाइन पर मोजूद है जी लोकेश लगातार कोरोना का ग्राफ बढ़ता जा रहा है 32 नए और मामले सामने आये हैं जी बिल्कुल 32 नए और कोरोना के मामले सामने आये हैं जो वीज़ेपुर में कोरोना कोजिटिव है वो सामने आच चुके हैं और वहीं जोदपुर में साथ और कोरोना कोजिटिव सामने आये हैं साथ यसाथ दोसा में तिन और भरतपुर जहलावार में एक एक कोरोना कोजिटिव सामने आये हैं झाल जो चीर ये लिए लगातार एंचा-लमेटेंग संहरी में तो जेफ़ूर में पूमारे में क Tai्नी Çोद्थ पूर थे कुल Master प्रदेश में बढ़ता जा रहा है लोकडाउन के चलते प्रदेश का सबसे बड़ा नमक उद्योग ठप है